नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Traders Diary में। दोस्तों, क्या ये शेयर जो मैं बताने वाला हूँ, क्या ये शेयर पचास रुपए से पाँच हज़ार रुपये बिक सकता है अगले दस सालों में, जो कि बाजार में बातें चल रही हैं, क्या ये सही बात है? जो कि दो साल से इस company के ऊपर बात चल रही है कि अगला Bajaj finance ये ही स्टॉक बनेगा, यानी ये ही company बनने वाली है। अगर ऐसा हुआ तो आप तो करोड़पति बनने वाले कि अगर जिसके पास भी सौ शेयर भी होंगे ना इसके, तो वो भी आगे चल के एक दो करोड़ का तो मालिक बन ही जाएगा। तो क्या ये सही बात है? क्या ये company सेम वर्क है जो Bajaj finance करती है? क्या सेम वर्क इनका यही है? तो ये सब जानने की कोशिश करते हैं। तो पहले शुरू करते हैं इनके फंडामेंटल से। इस स्टॉक का फंडामेंटल क्या बोलता है, क्या ये बन भी सकता है या नहीं? तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर आपके सामने फंडामेंटल फाइनेंशियल इंडिकेटर लगा रखे हैं और मार्केट कैप है इस company का सात हज़ार आठ सौ तिरानवे करोड़, यानी पूरा पूरा सात हज़ार नौ सौ करोड़ रुपए मान लें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। सात हज़ार नौ सौ करोड़ की company है, पचास रुपये पर चल रही है, तो बहुत ही ठीक बात है। ईपीएस नेगेटिव है, माइनस है थ्री पॉइंट एट्टी सेवन है, तो यहाँ पर लॉस मेकिंग company है ये, यहाँ पर प्रॉफिट ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पर देखना पड़ेगा कि क्या रियलिटी भी है भी कि ये Bajaj finance बन भी पाएगा या फिर नहीं, सिर्फ ख्याली पुलाव चल रहे हैं। तो यहाँ पर बुक जो पीई रेशियो है वो यहाँ पर दे नहीं रखा है और यहाँ पर इंडस्ट्री पी है वो एक सौ चार पॉइंट चौंसठ है। तो यहाँ पर पी रेशियो दे नहीं रखा है तो इंडस्ट्री पी से कंपेयर करने की बात ही नहीं होती है। चलिए कोई बात नहीं है, हमें तो जानना है कि ये multibagger बन सकता है या नहीं। तो बुक वैल्यू पर शेयर क्या है, पचास बावन रुपये बहत्तर पैसे। तो मैंने आपको हर वीडियो बताता हूँ बुक वैल्यू पर शेयर क्या होता है, जो स्टॉक की रियल वैल्यू होती है फंडामेंटली जो एक प्राइस निकल के आता है वो उस वैल्यू को कहा जाता है बुक वैल्यू पर शेयर। तो यहाँ पर बावन रुपये बहत्तर पैसे है बुक वैल्यू पर शेयर और ये काम कर रहा है पचास रुपये पे, यानी अपने बुक वैल्यू से भी दो रुपये बहत्तर पैसे नीचे काम कर रहा है। तो ऑब्वियसली बात है सस्ता है ये। तो यहाँ पर हमें समझ में आता है कि पी रेशियो भी जो है वो यहाँ पर सस्ता ही होगा। चलिए ठीक है, अब देखते हैं कि नेट सेल क्या बोलती है इनकी। छः सा, पाँच साल की नेट सेल आपके सामने लगा रखे हैं और नेट सेल है 2016 मार्च से लेकर 2020 मार्च तक। मैं बता दूं कि इस company में, चलिए ये बात तो आगे बात कराएंगे। तो नेट सेल है इनकी आठ हज़ार नौ सौ बयालीस करोड़ रुपए, दो हज़ार सत्रह में नेट सेल है दस हज़ार तीन सौ चौदह करोड़ रुपए, दो हज़ार अठारह में छः सौ उन्नीस करोड़ रुपए, दो हज़ार उन्नीस में तीन सौ पचपन करोड़ रुपए, दो हज़ार बीस में तीन सौ चालीस करोड़ रुपए।
अब आप कहें कि यहाँ पर लगातार ये डाउन साइड क्यों है, तो 2017 से पहले की अगर बात करें तो यहाँ पर दो बिजनेस इन कंपनियों में थे, जो कि ये company हुई है डीमर्ज। अब company डीमर्ज हुई है तो इनके पास जो company का जो बिजनेस बचा है उसकी सेल्स जो है वो 2018 से शो कर रही है, जिसकी वजह से 2018 की सेल 2017 से कम है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया कि जो बाकी का बिजनेस है वो दूसरी company में चला गया। तो ये अब ये company का बिजनेस का जो इस company का जो अर्निंग है वो आपकी 2018 से दिखा रही है। तो लेकिन अगर 2018 से भी देखेंगे तो लगातार यहाँ पर 50% के आसपास सेल यहाँ पर गिर चुकी है और 2020 मार्च तक यहाँ पर यही दिखा रहा है कि इस company में कोई भी टर्न अराउंड नहीं है। पता नहीं कैसे ये लोग कह रहे हैं कि Bajaj finance बनेगा। अब पीएटी क्या है, पीएटी में भी सेम आपके सामने वही कंडीशन मैं बता देता हूँ। 2016 से 2017, 2018, 2019, 2020 पाँच साल का यहाँ पर दे रखे हैं और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है 2016 में माइनस पाँच सौ इक्यानवे करोड़ रुपए यहाँ पर लॉस था इनका। 2017 में ये प्रॉफिट में आया और 1308 करोड़ रुपए यहाँ पर इन्होंने कमाया। 2018 में सैंतालीस करोड़ रुपए कमाया, 2019 में दो सौ तिरानवे करोड़ रुपए कमाया और 2020 में 27 करोड़ रुपए कमाया। अब वही बात है, यहाँ पर 2017 तक इसमें कभी इस company में दो कंपनियां जुड़ी हुई थी और 2017 के बाद उस company में डीमर्ज हो गया और दो कंपनियां बट गईं। अब 2018 में जो आपको प्रॉफिट दिखा रहा है वो इस company का ही दिखा रहा है, उस company का जुड़ा हुआ नहीं दिखा रहा है, तो उसकी वजह से इसमें घटी बड़ी दिखाई दे रही है। 2019 का ये प्रॉफिट इतना बड़ा फिगर जो है वो पता नहीं कैसे आया है, कुछ तो हुआ होगा, तो चलिए कोई बात नहीं है, लेकिन यहाँ पर दिखाया। लेकिन हम यहाँ पर 2020 की बात करें तो सिर्फ 27 करोड़ का यहाँ पर प्रॉफिट है। तो प्रॉफिट में है company, company प्रॉफिट में है, लॉस में नहीं है। अब जो ईपीएस है वो गलती से आ, सही नहीं दिखा रहा है जहाँ तक है, क्योंकि अगर दिखा रहा होगा ईपीएस तो 2019 का देख के बता रहा होगा। तो यहाँ पर समझ में आता है कि ईपीएस नेगेटिव नहीं है, तो वो ईपीएस गलत निकला जो कि नेगेटिव दिखा रहा, तो यहाँ पर ईपीएस नेगेटिव नहीं है, ठीक है, प्रॉफिट है company में। अभी आपके सामने 2018, 2019, 2020 के असेट हैं आपके सामने। असेट इनके पास कितना है तो 15,587 करोड़ के 2018 में असेट थे इनके पास, जो कि घटकर 2019 में 10,557 करोड़ के रह गए हैं। तो यहाँ पर 5,000 करोड़ के यहाँ पर असेट का असेट यहाँ पर ख़त्म होते हुए नजर आए हैं और 2020 मार्च में आठ हज़ार पाँच सौ अड़सठ रुपये अड़सठ करोड़ रुपए के ही असेट यहाँ पर रह गए हैं। तो यहाँ पर फिर से 2000 करोड़ के यहाँ पर असेट कम हुए, तो असेट में तो भारी गिरावट चल रही है। अब यहाँ पर एफआईआई देखते हैं, पब्लिक शेयर होल्डर्स से यहाँ पर, क्योंकि प्रमोटर यहाँ पर नहीं है, प्रमोटर की company है ये। अब जो भी फंडा हो उसमें चल रहा हो, कोई दिक्कत नहीं है। बड़ी नामी company है, आपको आपको नाम बताऊंगा आगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर एफ आई आईज हैं twenty nine point eighty eight percent, D I Is यहाँ पर ट्वेंटी फोर परसेंट यहाँ पर होल्ड करते हैं और नेट नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स यानी रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पर फोर्टी सिक्स परसेंट यहाँ पर होल्ड करते हैं। तो यहाँ पर एफ आई आई का बहुत अच्छा फिगर है, डी आई का अच्छा फिगर है और नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का भी अच्छा फिगर है।
अब ये म्यूचुअल फंड होल्डिंग देख ली देखिए भारत की ऐसी कोई भी company, म्यूचुअल फंड company ऐसी कोई भी नहीं है जिसने इस company में निवेश ना कर रखा हो। आईसीआईसीआई ने तो भरमार के पैसा इसमें डाल रखा है, 179 करोड़ रुपए इसमें इनकी वैल्यू दिखा रहे हैं, 25% इनका बढ़ा है इस company में, जो प्रॉफिट है वो बढ़ा है। तो आईसीआईसीआई, आदित्य, कोटा कोटा जितने भी आप नाम देख लें, एलएनटी से लेके कोई भी, सारे सारे म्यूचुअल फंड वाले इसमें घुसे हुए हैं। सुंदरम म्यूचुअल फंड, श्री राम, जो भी हैं, जितने भी म्यूचुअल फंड वाले हैं, सबके पास इस company की हिस्सेदारी है। तो क्या वाव, एकदम वाव वाली सिचुएशन है कि पचास रुपए में ऐसी कोई company आपको मिलने जा रही है, बहुत बड़ी बात है। और ये आपके सामने आ गया है नाम IDFC first first bank के बाद उसकी जो पेरेंट company है Idfc लिमिटेड, हम यहाँ उसकी बात कर रहे थे। Idfc limited idfc first bank की पेरेंट company मैं आपको फिर से बता दूं तो यहाँ पर वॉल्यूम की कोई कमी नहीं है, चालीस चालीस पचास पचास लाख के वॉल्यूम होते हैं और यहाँ पर डिलीवरी भी अच्छी खासी उठती है। तो यहाँ पर IDFC first bank का जो बिजनेस की बात कर रहे हैं, जिसकी बात हम कर रहे थे कि क्या इसका बिजनेस जो है वो Bajaj finance की तरह मिलता है या नहीं, तो जो Bajaj इस इस company में मैं बता दूं कि ये एक होल्डिंग company है, लाइक HDFC bank की जो होल्डिंग company है HDFC limited, वैसे ही Idfc लिमिटेड है, idfc first bank की पेरेंट company है। तो सेम बिजनेस है, HDFC से मिलता है, Bajaj finance से नहीं मिलता है। Bajaj finance का जो बिजनेस है जैसा सेम जैसा बिजनेस है वो है आपके idfc first bank limited में। वो आपको Bajaj finance जैसे ही जो ऑफर है वो आपको सर्विस प्रोवाइड करवाते हैं। तो Bajaj finance और idfc first bank का आप जो है कंपैरिजन करिए। IDFC first IDFC first bank से Idfc लिमिटेड बहुत अलग है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर एकदम यहाँ पर जो कंफ्यूजन है वो आपका दूर हो ही चुका होगा, जो कि लोग बात करते हैं कि ये company Bajaj finance पर नहीं तो Bajaj finance जैसा बिजनेस इनका नहीं है। आपको फिर से बता दूं कि Bajaj finance जैसा Idfc का बिजनेस नहीं है, idfc first bank का बिजनेस Bajaj finance जैसा है। ठीक है ना दोस्तों, तो ये चीज़ याद रखिएगा। लेकिन अगर आपको खरीदनी है HDFC, जो अगली HDFC बन सकती है, तो आपको Idfc लिमिटेड पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ये company है जो कि सेम जो वर्किंग सर्विसेज है जो प्रोवाइड करवाते हैं वो है HDFC लिमिटेड की तरह सारी की सारी चीज़ें इनकी तरफ से प्रोवाइड कराई जाती हैं। और सुनने में आया है कि idfc first bank और Idfc लिमिटेड का भी आगे मर्जर हो सकता है। तो देखते हैं क्या चीज़ें होती हैं, क्या डेवलपमेंट आते हैं। तो आपके सामने एक कन्फ्यूज़न दूर हो चुका है कि Bajaj finance जैसा ये शेयर का बिजनेस नहीं है, तो Bajaj finance ये नहीं बन सकता। तो अब दीजिए मुझे इजाज़त, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों।